हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रतिभा और आप सबका स्वागत है PratsKitchen में। आज हम बनाएंगे Potato Crispies. Interesting है ना ये देखने में? जी हाँ, खाने में भी उतनी ही interesting है, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही interesting snack है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Potato Crispies. Potato crispies बनाने के लिए दोस्तों एक बोल में मैंने एक कप मैदा लिया है, जिसमें मैंने चौथाई छोटा चम्मच नमक का लिया है, एक चौथाई छोटा चम्मच अजवाइन का लिया है, दो टेबलस्पून घी या तेल ले सकते हैं आप, मैंने यहाँ पर तेल लिया है। और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मयन अब अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए आटा अब एकदम बंधने लगा है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सख्त आटा गूंद लेंगे। इतने आटे को गूंदने के लिए मुझे लगभग चौथाई कप पानी लगा था। आटे को गूंद कर हम इसको तौलिए से ढककर और रेस्ट करने के लिए रख देंगे। दोस्तों अब हम इसका मसाला रेडी करेंगे। मसाला रेडी करने के लिए एक पैन में मैंने एक टेबलस्पून Oil का ले लिया है, जिसमें मैंने आधा छोटा चम्मच जीरा डाला है, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक का, चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और तीन बड़े चम्मच बेसन के डाले हैं। और अब हम इसको लगभग दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जब तक कि बेसन की रॉ स्मेल चली नहीं जाती। ये देखिए दोस्तों, बेसन अब ऑलमोस्ट भून चुका है। अब मैं इसमें तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए और मैश्ड आलू डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट तक भून लूँगी। दोस्तों आलू अब हो गया है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। इस मिक्सचर को अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। आलू का मिक्सचर अब ठंडा हो चुका है। अब हम इसके बहुत ही छोटे छोटे बॉल्स लेकर और इसको सिगार की शेप में फॉर्म कर लेंगे। छोटे छोटे सिलेंड्रिकल शेप ले लेंगे इसके। ये देखिए, ऐसे ही हम सारे पोटैटो बॉल्स बना लेंगे। और अब हम इनको एक साइड में रख के जो हमारा मैदा है, मैदे की डो है, उसके भी अब हम छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे। बहुत छोटे छोटे पेड़े बनाए हैं मैंने। ये देखिए दोस्तों, सारे पेड़े हम बना के एक साथ रख लेंगे। इसको भी थोड़ी देर के लिए रेस्ट कराएंगे। और अब एक एक पेड़े लेके छोटी छोटी पूड़ियाँ बेल लेंगे। लगभग तीन इंच डायामीटर की होगी एक पूड़ी हमारी। ये देखिए दोस्तों, और अब हम इसमें बीच में ऐसे लंबे लंबे स्लिट्स लगा लेंगे।
और इन स्लिट्स के बीचों बीच में हम अपने पोटैटो के सिगार्स को रखेंगे और इसको इस तरीके से करके रोल करते हुए फोल्ड करेंगे। इसके दोनों कॉर्नर्स को हम ऐसे सील कर देंगे और ऐसे करके हम अपने सारे Potato Criepies को रेडी कर लेंगे। दोस्तों, तेल मैंने गरम कर लिया है और ये देखिए हमारे सारे Potato Criepies शेप करके रेडी हैं। अब हम इनको मीडियम हीट पर तल लेंगे। इसको बीच-बीच में स्टर करते हुए फ्राई करेंगे हम। बीच-बीच में हल्के-हल्के हाथ से चलाएंगे, नहीं तो जो आलू है वो फट के बाहर आ जाएगा। दोस्तों, बेसन इसीलिए हमने डाला था ताकि वो आलू को होल्ड कर सके इसके अंदर। इसको तलने में लगभग सात से आठ मिनट लगेगा। ये देखिए दोस्तों, ये एकदम ब्राउन होने लगा है, ये बिल्कुल अच्छा हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे Potato Criepies तल के तैयार हो गए। है ना क्विक और easy snack, टेस्टी भी और अपीलिंग भी। किसी को भी खिलाएंगे तो वो वाह वाह करेगा और साथ ही साथ बातें करेगा। इसकी रेसिपी किसी को मत बताना। तो दोस्तों, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ PratsKitchen पे।